हेलो एवरीवन, Meena Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट गाजर का हलवा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और BELL ICON प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे आपको। मैंने यहाँ पर गाजर ले ली हैं तीन किलो और उनको पहले अच्छे से धो लिया है, फिर उनका छिलका उतार दिया है और आगे पीछे का हिस्सा हटा दिया है। देखिए बहुत ही अच्छे से। अब हम इन गाजरों को ग्रेट करेंगे। मैंने यहाँ पर गाजर को ग्रेट कर लिया है, देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने 500 ग्राम mawa ले लिया है। आप चाहो तो मावे को घर पर ही बना सकते हैं या मार्केट से ले सकते हैं, जो अपनी सुविधा अनुसार। मैंने यहाँ पर कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है और कढ़ाई के अंदर डालेंगे हम हाफ के जी मिल्क और मिल्क को अच्छे से गर्म होने देते हैं और बॉयल आने देते हैं। ये देखिए हमारे दूध के अंदर एकदम अच्छे से उबाली आ चुकी है। अब जो हमने mawa लिया था उसको इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए आप यहाँ पर mawa कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपनी सुविधा अनुसार। और इसको हमने यहाँ पर हाफ के जी दूध इसीलिए लिया है ताकि mawa अच्छे से घुल भी जाए और हमारी गाजरें अच्छे से पक जाएं। ये देखिए mawa हमने यहाँ पर करछी की सहायता से तोड़ लिया है और दूध के अंदर डालते ही mawa नरम हो गया है। यहाँ पर दूध के अंदर हमारा mawa अच्छे से घुल गया है और उबाली भी अच्छे से आ गई है। थोड़ा हम 10-15 मिनट इसको इसी तरीके से पकाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने मावे को 10-15 मिनट अच्छे से पका लिया है और अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है। और अब हम यहाँ पर डालेंगे गाजर। अब हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ी-थोड़ी करके गाजर। ये देखिए पहले हम थोड़ा डाल देंगे, फिर मावे के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए और बची हुई गाजरों को हम इसी तरीके से डालते रहेंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। ये देखो बहुत ही अच्छे से हमने यहाँ पर मावे के अंदर गाजर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। सारी गाजर हमने यहाँ पर डाल दी हैं और धीरे धीरे करके हम इन गाजरों को चलाते रहेंगे और इसको एक प्लेट से ढक देते हैं ताकि भाप बनेगी गाजरों के अंदर तो हमारी गाजर स्टीम जल्दी से हो जाएगी, पक भी जाएगी। और नीचे हम चलाते भी रहेंगे ताकि यह गाजर हमारी नीचे जमे नहीं, मतलब लगे नहीं। गाजर नीचे लग जाएगी तो स्वाद भी ख़राब हो जाएगा और अजीब सा टेस्ट आएगा। अब हम इसको फिर से ढक देते हैं। ये देखिए, हमारी गाजर के अंदर बहुत ही अच्छे से उबाली आ चुकी है। mawa और गाजर एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहे हैं। ना ही कम है गाजर, ना ही mawa कम है, दोनों सेम क्वांटिटी में है। और इसको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और अब हम इसको खुलेपन में ही पकाएँ पकाएँगे और इसके अंदर डालेंगे हम टू टेबल स्पून घी। आपको हलवे के अंदर घी पसंद है तो आप डाल भी सकते हैं, आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और यह झटपट से गाजर का हलवा बनकर तैयार हो जाता है। और इसको घर पर आए हुए मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं इस तरीके से बनाकर। अब यहाँ पर हमारा घी अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम यहाँ पर डालेंगे क्रश किए हुए काजू बादाम। आप यहाँ पर अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारे काजू बादाम अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे स्वाद अनुसार चीनी। यहाँ पर आप चीनी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। किसी को ज़्यादा हलवा मीठा पसंद है और किसी को कम मीठा पसंद है, तो इसीलिए हम अपने स्वाद अनुसार डालेंगे। आप भी अपने स्वाद अनुसार डालें। और जो हमारी चीनी घुल गई है तो अब हम इसको सुखा लेते हैं। चीनी ने पानी छोड़ दिया है और इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे लग भी जाएगा। ये देखो, हमारी चीनी का पानी काफ़ी हद तक सूख गया है। ये देखिए, हमारी हलवे के अंदर अब पानी नहीं है। अभी थोड़ा इसको पाँच मिनट और भी हम चलाते रहेंगे।
थोड़ा हलवे के अंदर पानी रहता है तो पलीला जैसा लगता है, स्वाद नहीं आता है। एकदम करारा सूखा होता है तो स्वाद भी अच्छे से आता है। ये देखिए, हमारा हलवा यहाँ पर अब पककर तैयार हो चुका है। अब हमने यहाँ पर फ्लेम बंद कर दिया है। अब हम सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पर सर्विंग बाउल में सर्व कर दिया है। अब हम इसको गार्निश करेंगे काजू बादाम से। तो देखिए, मैंने यहाँ पर गार्निश कर दिया है काजू बादाम से। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। आप मुझे कमेंट करेंगे तभी मुझे पता चलेगा कि मेरी वीडियो कैसी बन रही है, कैसी जा रही है आप लोगों के पास। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।